रोमियो के नाम पॉलो स्प्रेरित की पत्री अध्याय चार सो हम क्या कहें कि हमारे शारिडिक पिता इब्राहिम को क्या प्राप्त हुआ यदि इब्राहिम कामों से धरमी ठराया जाता तो उसे खमन्ट करने ही जगा होती परण्तु परमेश्वर के निकट नहीं प्वित्र शास्त्र क्या कहता हैangi इब्राहिम ने परमेश्वर पर विश्वास किया और ये उसके लिए धार्मिक्ता गिना गया काम करने वाले की मश्दूरी देना दान नहीं परंतु हक समझा जाता है परंतु जो काम नहीं करता वरनभक्तिहीन के धर्मी ठहराने वाले पर विश्वास करता है उसका विश्वास उसके लिए धार्मिक्ता गिना चाता है जिसे परमेश्वर बिना कर्मों के धर्मी ठहराता है। उसे दाउद भी धन्य कहता है कि धन्य वे हैं जिनके अधर्म क्षमा हुए और जिनके पाप धापे गए। धन्य है वो मनश्य जिसे परमेश्वर पापी ना ठहराए। तो ये धन्य कहना क्या खतना वानु के ही लिए है या खतना रहितों के लिए भी हम ये कहते हैं कि इबराहिम के लिए उसका विश्वास धार्मिक्ता गिना गया तो वो क्यों कर गिना गया खतने की दशा में या बिना खतने की दशा में खतने की दशा में नहीं परन्तु बिन गज़ा उसके बीना खतने की दशा में रखा था जिससे वो उन सब का पिता ठहरे जो बिना खतने की दशा में विश्वास करते हैं और कि वे भी धर्मि ठहरे और उन खतना कीये हूँ का पिता हो। चुनाकेवल खत्ना किये हुए हैं, परन्तु हमारे पिता इबराहीम के उस विश्वास की लीक पर भी चलते हैं, जो उसने बिन खत्ने की दशा में किया था, क्योंकि ये प्रतिग्या कि वो जगत का वारिस होगा, ना इबराहीम को, ना उसके वंच को व्यवस्था के द्वारत दी गई थी, परन्तु विश्वास की धार्मिक्ता के द्वारा मिली, क्योंकि यदि व्यवस्था वाले वारिस हैं, तो विश्वास व्यर्थ और प्रतिग्या निश्फल ठैरी, व्यवस्था तो क्रोध उपचाती है, और जहां व्यवस्था नहीं, वहां उसका टालना भी नहीं, इसी कारण वो विश्वास के द्वारा मिलती है, कि अनुग्रह की रीती पर हो, कि प्रतिग्या सब वंश के लिए द्रिड हो, ना कि केवल उसके लिए जो व्यवस्था वाला है, वरन उनके लिए भी, जो इब्राहिम के समान विश्वास वाले हैं, वही तो हम सब का पिता ह जैसा लिखा है, कि मैंने तुझे बहुत सी जातियों का पिता ठहराया है, उस पर मेश्वर के सामने, जिस पर उसने विश्वास किया, और जो मरे हूँ को जिलाता है, और जो बाते हैं ही नहीं, उनका नाम ऐसा लेता है, कि मानुवे हैं, उसने निराशा में भी आशा रख कर विश्वास किया, इसलिए कि उस वचन के अनुसार कि तेरा वंश ऐसा होगा, वो बहुत सी जातियों का पिता हो, और वो जो एक सो वर्ष का था, अपने मरे हुए से शरीर और सारा के गर्भ की मरी हुई की सी दशा जान कर भी विश्वास में निर्बला हुआ, ना उसने अविश्वासी होकर परमेश्वर की प्रतिक्या पर संदेह किया, पर विश्वास में दृढ होकर उसने परमेश्वर की महिमा की और निश्चय जाना, कि जिस बात कि उसने प्रतिक्या की है, वो उसे पूरी करने को भी सामर्थी है, इस कारण ये उसके लिए धार्मिक्ता गिना गया और ये वचन कि विश्वास उसके लिए धार्मिक्ता गिना गया ना केवल उसी के लिए लिखा गया वरन हमारे लिए भी जिनके लिए विश्वास धार्मिक्ता गिना चाहेगा अर्थार हमारे लिए जो उस पर विश्वास करते हैं जिसने हमारे प्रभु येशु को मरे हुओं में से जिलाया वो हमारे अपराधों के लिए पकड़वाया गया और हमारे धर्मी ठहरने के लिए जिलाया भी गया